हलो दोस्तो कैसे हैं आप सभी आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल इन बीन पर दोस्तो अगर आपको कहीं से पता चलता है कि किसी कंपनी के शेर बढ़ने वाले हैं तो आप उसे तुरंद खरीद लेते हैं वहीं अगर किसी वाइड वोर के स्टार्ट होने का निउज आपको म करता आईए देखते हैं फेमस बुक दी साइकालोजी ऑफ मनी में टोनाई जेम्स रीड एक अमेरिकन समास से भी व्यक्ति थे जो कि एक गैस इस्टेशन पर काम करते थे वह अपने फैमली में हाई स्कूल पढ़ने वाले सबसे पहले व्यक्ति थे उन्होंने गैस इस्टेशन से कम लोगों की नेट वर्थ 8 मिलियन डॉलर से जादा थी और रहमस जेम्स रीड उन मेंसे एक झांता था वो यह सब सुनकर अपने बच्चो को द códई और 6 मिल्यों डॉलर अपने नियर बार business ऐन लाइब्रेरी को डॉनेज़ कर द रिचरड़ फुस्पाइन जेम्स लीड स से बिल्कुल ही अलग थे उनको वह हार्वर्ड एजुकेटर थे उनका करेर इतना सक्सेस्फुल था कि वह 40 साल की उम्रों में ही रिटायर हो गए थे उनके पास 18,000 स्कौाइर फिट का बंगलो था जिसमें 11 बात्रूम दो एलिवेटर और दो स्विमिंग पूल भी थे उसका म में इन्वेश्मेंट किया और बस पेशेंस रखकर वेट करते गए वहीं रिचर्ड फुस्कॉन ने लालस दिखाया और बिना किसी प्लानिंग और सपोर्ट के मार्केट से पैसा उदार लेकर के जिंदगे जी इसमें ऑथर हमें बताते हैं कि फाइनेंशल सक्सेस एक सॉफ स्कूल के तरह यूज नहीं किया है तो चलिए दोस्तों देखते हैं कुछ सॉफ्ट स्कूल्स लाक एंड रिस्क बिल गेट्स ने 1968 में जिस हाई स्कूल में एडमिशन लिया वह उस समय दुनिया में मात रेक ऐसा स्कूल था जहां पर सीखने के लिए कंपूटर अविलिबल थे उस समय जहां पर काफी ग्राजुएट्स स्टूजन्स के लिए कंपूटर अविलिबल नहीं था और वहीं पर बिल गेट्स वह एक्सेस कर पा रहे थे केवल एज स्टेंडर में 1968 में उस समय लगबक 30 करोड़ लोग हाई स्कूल एज ग्रूप में थे और लगबक 1.8 करो उस समय वह पॉल एलान से मिले और दोनों ने उस समय खुद की एक कंपूटर कंपनी बनाने का सोचा बिल गेट्स भी यह मानता है कि अगर लेकसाइड इसकूल नहीं होता तो शायद आज माइक्रोसफ्ट भी नहीं होता अब बात करते हैं बिल गेट्स के दोस्ट केंट नॉलेज रखते थे लेकिन हाई इसकूल ग्रेजूट करने से पहले मांटेनेरिंग में उनका डेथ हो गया उस समय किसी हाई इसकूल स्टोजन का मांटेनेरिंग में मारे जाने का रिस्क भी वन इना मिलियन था मैथेमेटिकली कैलकुलेट करना इजी है कि हमारे कौन से डिसीजन अच्छे वियो और किस से आपको लॉस हुआ हमारे रिजल्ट के लिए हमारा लग एंड डिस्क दोनों ही इंपोर्टेंट होता है फॉर्ब्स मैगजिन का कवर हमेशा सक्सेस्फुल लोगों के ही फोटो छापता है उन्होंने कभी भी किसी ऐसे लोगों का फोटो नहीं लगाया होगा जिसने डिसीजन तो अच्छे लिए लेकिन लग का साथ उसको नहीं मिला इसलिए जरूरी है कि आप इन पॉट्स को फोलो करें जब भी आप दूसरे लोगों को जज़ करें तो ये माइंड में जरूर रखें कि सक्सेस केवल हार्ड वर्क से नहीं आते और हर गरीब आदमी केवल लेजी होने की वज़े से गरीब नहीं होता है इसलिए किसी इंडिविजूल एंड केस स्टेडी पर फोकस कम करने की बज़ाय हमें ब्रॉड पैटर्स पर फोकस ज़्यादा करना चाहिए नवर इनफ रजद गुपता जो की एक बिलेनियर थे उनका जन्व कोलकाता में हुआ था टेनेजर में ही वो और्फन हो गए थे वो अपने 40 साल की उम्रे में मेकेंजी कमपनी के CEO भी थे और Goldman Sachs कमपनी के टॉप मैनेजमेंट में भी रहे 2008 के क्राइसिस में जब उन्हें पता चला कि Goldman Sachs में एक हुज इंवेस्टमेंट होगा जिससे कि उसके शेर के प्राइस बढ़ जाएंगे उन्होंने तुरंट अपने मैनेजर को कॉल करके उसके 1,75,000 शेर खरीदे और वन डे में ही केवल 1,000,000 डॉलर का फायदा हुआ बाद में जब इस इंसाइडर टिप का पता चला तो उन्हें और उनके मैनेजर को कई सालों की जेल हुई इस से उनका करियर, रेपुटेशन सब बरबाद हो गया रजद गुपता के पास क्या नहीं था कि उन्हें ये सब करना पड़ा शायद उन्हें अपने इनफ के बारे में नहीं पता था इनफ पानी के लिए जरूरी है कि आपको पता होना चाहिए कि आपका रेपुटेशन, आपकी फ्रीडम और आपकी आजादी इसके साथ साथ आपके फैमिली, फ्रैंच और हैप्पिनेंस ये सब इन्वैलियोबल होता है ये सब आपको हमेशा पैसे से नहीं मिलता है गैटिंग वैल्दी वर्सेस स्टेंग वैल्दी मनी को गेन करने के लिए हमें रिस्क लेना पड़ता है और अप्टिमिस्टिक रहना पड़ता है वहीं पर अमीर बने रहने के लिए जरूरी है कि हम रिस्क के अपोजिट सोचें इसके लिए हमें विनम्र और हमेशा मन में डर रखना होगा जासा कि हमारा पैसा कभी भी हमसे दूर जा सकता है जैसा की हम घर पर रखी हुई जूलरी के लिए contrast करें और pat sends रखें एक साल का growth ना लें यहिरे उससे साल ज़ाले हूम शुट आलें do करते थे कभी भी किसी भी रिसेशन से घबराई नहीं जासे कि बरन वफेट ने अपने लाइफ टाइम में टोटल 14 रिसेशन फेस किये आप अपने मनी को ले करके सर्वाइविंग माइंसेट अपनाएं आप ये ना सोचे कि आपको हाई डिटन्स कैसे मिलेंगे बलकि आपको ये सोचना चाहिए कि आप financially unbreakable कैसे बनेंगे उसके बाद ही आप compounding effect के बारे में सोच पाएंगे हमारे लिए planning बहुत जरूरी है उससे भी जरूरी है कि अगर आप planning के according results नहीं आए तो उससे बचने के लिए आपका क्या plan होगा wealth is what you don't see दूसरे लोगों को दिखाने के लिए पैसा खर्च करना अपनी wealth को reduce करने का सबसे fast तरीका है हम सभी लोग, लोगों को judge करते हैं कि वो कैसे दिखाई देते हैं, किस गाड़ी में गुमते हैं, कैसी parties करते हैं क्योंकि हम लोगों के bank account को नहीं देख सकते हैं, हम सभी ने market में बहुत छोटी छोटी दुकानों को देखा होगा और उनको देखकर सोचते हैं कि इसके पास कितना ही पैसा होगा, लेकिन सच्चाई में उन लोगों के पास बहुत जादा wealth होता है क्योंकि वो ना तो कपड़े, गाड़ी और बाकी चीजों में दिखावा करते हैं, बलकि अपने पैसों को उन्होंने अच्छे से सेविंग्स किया होगा होता है exercise करना है जैसे कि आप एक rich person है, और आप सोचते हैं कि आपने अपना targeted काम किया है, तो मेरी treat बनती है वहीं पर wealth का meaning है कि आप उस treat meal को ना करके और ज़्यदा calories बन करके fit रहें अपनी wealth को बनाने के लिए सबसे ज़्यदा ज़रूरी है आपका saving rate ना कि आपका income और return rate और आपको saving करने के लिए को special reason नहीं चाहिए, आप केवल इसलिए भी savings कर सकते हैं क्योंकि बस आपको saving करना है freedom, अपने time को control करना ही असली dividend है जो की पैसा हम को देता है जेली सुबह अटकर यह कहे पाना कि आज मैं वो कर सकता हूँ जो मैं करना चाता हूँ ही आपकी wealth का highest form है आप कौन सा काम करना चाते हैं, अपने काम को आप कैसे करना चाते हैं, आप अपने काम को कब और किसके साथ करना चाते हैं ये सबी freedom देना ही पैसे का highest dividend होता है investment banker एक internship करने का भी मौका मिला, और वहाँ जाकर उन्होंने देखा कि लोगों का midnight तक अपने घर पर जाना एक normal routine था ये उनके लिए एक अच्छी paid job थी, लेकिन ये उनका बहुत ज़्यादा समय ले रही थी जिससे कि वो अपनी life को अपने according control नहीं कर पा रहे थे अगर हम आज से कुछ साल पहले की बात करें, जब physical work ज़्यादा होता था तो लोगों का अपने time पर control था वो अपने आजपरोस में लोगों से बात करते थे और extra work करके भी happy रहते थे वहीं आजकल ज़ा manual की जगे mental work आ गया है, जिससे आपको बस अपने mind का use करके काम करना है तो आप अपने duty time के अलावा भी अपने काम में busy रहते हैं और बस हमेशा उसी के बारे में सोचते रहते हैं और थर बताते हैं कि हमारे family and kids के लिए most of the time जरूरी है कि हम उनके पास रहें उनकी happiness का हमारे पैसे से बहुत कम लेना देना होता है पैसा बचाना आपके ego और income के बीच में रहता है wealth वो है जो आप आज नहीं देख सकते हैं यह matter नहीं करता कि आप कितना कमाते हैं आप जब तक आज के money spent को रोक नहीं सकते तब तक आप future में बहुत ज़्यादा wealthy नहीं बन पाएंगे अगर आप maximum time गलत हैं तो भी आप अपना fortune बना सकते हैं डिजनी जब स्टार्ट हुआ था उनका performance बहुत ही बेकार था उनका first studio bankrupt हो गया था 1930 तक उन्होंने 400 cartoon पेश किये थे लेकिन सब के सब fail उसके बाद आया snow white उसने कुछ ऐसा चेंज किया कि 6 महीने में 8 मिलियन डॉलर कमाए और company के सारे debt को चुका दिया अब आपको जो भी दूर से successful और अच्छा दिखाई देता है उसके पीछे बहुत सारा struggle और time होता है बारन वाफट भी 50 साल के बाद अमीर बने थे इसमें आइडिया यह है कि आप कुछ टेल इवेंट्स जो कि आपको बहुत बड़ा result देते हैं जैसा कि हमने 80-20 principle में सीखा था आपके 20% effort आपको 80% result देते हैं तो दोस्तो दी psychology of money में बस इतना ही हम उमीद करते हैं कि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को like, share, subscribe करना ना बुलिए और comment section में बताइए कि आपको यह वीडियो कैसा लगा